जाचा ये सब क्या हो रहा है ये सुबा से इतने सारी काउं की लोग मंदर में तुझा सब को मनाने के लिए कट्टा हो रहे हैं आज भूजा के लिए आने वाले हैं सब को खाना वाना भी मिलेगा तूभी चाहिए लेकिन वाले सुर्य पंडित को आप से ज्यादा में तो देते हैं जो खलत बात है हां और आपके साथ ऐसा नया हो रहा है मैं देन नहीं कर सकता इससे तो अच्छा है कि मैं चुल्लू वर्पानी में डूम मरू हां पूजा शुरू कीजिए माप कीजिएगा सुर्य पंडित अभी तक आए नहीं वह आती होंगा जी उनके आने से क्या होगा ये मंदिर मेरे जादा परदादोंने बनाया है फिर भी युगो युगों से इस मंदिर में पूजा पूज़ा को भी मिलता है यह सभी का विश्वास है उनके हाथू स मंगल सूत्र पाने के लिए मानो किटनी जोड़िया इंतजार करती है सूरे पंडित के हाथों से तो आज भला ही होता आया है ऐसे लोग अगर मंदिर में पूजा करें तो मंदिर के देवता खोश होंगे और गाउं के भलाई के लिए आशिरवाद देंगे और अगर वही पूजा तुम करोगे तो भगवान आशिरवाद नहीं श्राब देंगे योरे भीमा हम जितना सहरे हैं तुम हद से ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं तुम तो अपने आपको बहुत बड़ा पंडित समझ बैठे हो अब तो तुम देखते जाओ बस ये पूजा तुमारी आखों के सामने पिताजी ही करेंगे ये समय बताएगा कि बली कौन किसका कप्चण आएगा अपने ग्रेवान में जाकर देखने की बजाए दूसरे के फटे में हाथ डालने की तुमारी आदत बंगी है भांजी चादर की बात पाओ मत निकालो नहीं तो पस्ताओगे कि अधिया जोड़े खड़े हैं और तो और मंदर का हाथी भी सुर्य पंडिक का भागत तर रहा है क्या हमारी त्योंकार भी नहीं है पूजारी जी पूजा आरंब कीजिए एक मिनट सूर्य पंडित युगो युगो से तुमारे लोग यहां पूजा करते आए हैं इससे हमें कोई तकलिफ नहीं पर तुम अपने आपको लोगों के सामने अपना बड़पन दिखाते हो इससे हमें तकलिफ होती है देखा जाए तो हम भी किसी से कम नहीं है हमारे बाजुओं में भी टाकत है अगर तुम में हिम्मत हो तो सारे लोगों के सामने मेरे बेटे से जीत कर दिखाओ फिर अपना पूजा पाट कर लेना तो ऐसा ही होगा कि में पापा जी अकेलिया दस लोगों के बराबर है पापा जी रश्ति खेचिए कि आदे ज़्तरम को कर दो प्रोजेक्ट के बारे में प्रोजेक्ट की बात मैंने कलेक्टर से कर लिए वो इस बारे में मंत्री जी से बात कर लेंगे बहुत खुश हुई पंडी जी इस प्रोजेक्ट की वजए से आसपास के 15 काओं के खेतों को पानी मिलेगा और हमें जो हर वर्ष नुकसान होता है वो नहीं होगा आप लोग चंता ना करें ये प्रोजेक्ट पहुँ जल्दी ही शुरू होगा ठीक है चलो बेटी पंडी जी पंडी जी गंपत की बेटी इस से प्यार करती है क्यों क्या हुआ हम दोनों एक गुसरे से बच्पन से प्यार करते हैं और अब इसके पिता जी इसकी शादी कहीं और कर देना चाहते हैं हम दोनों नहीं जी सकते एक गुसरे के बिना जी पंडी जी पड़ो, उसके गाउं के उस लड़के के पास पाचेकर जमीन है, इसलिए मेरे माबाप मेरे शादी वही करना चाहते है क्यों गनपत, ये जो कह रहे हैं वो सच है? सच है पंडी जी, अगर उससे रिष्टा तै हो गया तो इसका आने वाला कल खुशाल होगा, और धन दौलत की वज़े से इनकी जिन्दगी खुशी से बीतेगी धन दौलत से खुशी नहीं मिलती, खुशी तो तब मिलती है जब मन चाहँ जीवन साथ ही मिले इनसान के मन में तुम जैसे लोग लालच पैदा करते हैं, समझे की नहीं? इन दोनों की शादी नहोने का कारण, जमीन और धन है न, वो मैं तुम्हें दूँगा माई, देखो गण पती, इनसान को जमीन जायदात की जरुवत नहीं होती उसे चाहिए प्यार और अपनों का साथ, इसके बगएर वो इनसान नहीं होता रानी, दे दो ठीक है जा ये नीचे नमस्कार रानी, आओ अरे अरे अरे, रानी, रानी समल के बहुत अच्छे गाउं में किसी की जरूरत हो तो उसकी शादी करवा देते हैं, आशेवाद भी देते हैं, पैसे भी देते हैं, पर खुद शादी नहीं कर सकते बाबुजी आप किसके बारे में बात कर रहा है अरे, किसको क्या फर्क पड़ता है अरे मैं तो अपनी किस्मत पे रो रहा हूं आपको तकलिफ उठाने की क्या जरूवत आपकी देवभाल करने के लिए इतने सारे नौकर है तो हाँ है ना सोने जैसे घर में लाखो नकर होने से क्या होता है जब लक्षमी जैसी बहु नहीं तो वो घर घर में ही होता देखो उम्र में हं तुस्से बहुत बड़े हैं लेकिन आखिर सोचना समझना तो तुझे ही है फिर भी हम तेरे बारे में नहीं सोचेंगे तो कौन सोचेगा हमारी भी कोई जिम्मेदारी बनती है तुझ पर आप अपनी जिम्मेदारी नहीं निभा पा रहे है इसलिए सुर्या औरत और आदमी का साथ होना बहुत ही जरूरी होता है ये बात तो अच्छी तरह समझ ले देख तुझे अभी नहीं उम्रे ढलने के बात ये बात अच्छी तरह से समझ में आएगी मुझे किसी के साथ की कमी महसूस नहीं होती मेरे बारे में ज्यादा सोचकर अपन कि रानी है मेरे लिए जान देने वाला मेरा भाई सत्या भी है मुझे करूंगे है कि अद् Venice कई मेरे अपनी का फिन केक्ट रुब अटकर तो में लगाऊंगा यदि तू मुचे प्यारकुरोगी मैं विलस्ट फ्यार करोड़Оगा आपने काम इसको अभी किस करूंगा देखता हूं तू क्या कर लेगा क्ल्या कृट अंब riff ये श्री, क्यो है जाने मन, इसको पीटोगी नहीं? ये विदू, क्या हुआ? ये अपन नहीं बाप, ये हैं, अपन तो जगा यहाँ, अपनी बनबादी कब होगी बताओ ये श्री, बताओ पहले बड़े भाईया की शादी होगी, फिरा हमारी शादी होगी और क्या पता, वो तुम्हे पसंद कर रही नहीं? बताओ अरे इंदी रसिखले? अपन चादी अपन चादी अपन चादी तो किया कमर क्या चाल है, तेरी अदाए का माल है, देख लिजो तुझको किसम से उसका तो पुरा हाल है क्या कमर क्या चाल है तेरी अदाएं का माल है देख लिए जो तुझ को कसम से उसका तो बुरा हाल है परियों मैं अब सरा में भी होगी वो खूबिया नहीं तुझ में जो बात है बात की जी में नहीं वो मूही हूई जा को में गेख लिए हूपा के तुझ को BUT basin हो में हूबिया लिए Central कैप लिए हूबिया, भाक की जाफी ही विए हूब्स अणाबिया, भाक की जी वो अजै सविए हूबिया, भाक की के थढ़ करशाएं लिएओक beispielsweise अरे रे चले तुजब हीर निसी भूले रही अपनी तो रहे आज, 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 त्यूना वरा रोमियों लेकिन, भरना एती खंडिया है आज, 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 रहा लाल लाल ये होट के, आए उराए होश मेरे उत्पे आखे ये तेरी चलका ये शेरा पर जारे जूत तारीब नपर जानू मैं को सब तेरी भबर हम्ना पर्टी गे राधी वादा के जना सास को आद बुरा मान गए तुम गई अदा तो हलिल नशीब हलिल का तुक कमाल ले एके हम पे चाल ले काओवी ऑन पर जे रानू मैं तेरी चा ले ओवाईयो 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 ॓वाईयो ओवाईयो कि देखु जब तुझे नजाने क्या मुझे हो जाता है नशा नशा सा तुझे पेपिता है तुझे मेली क्या पता है मैं क्या जानू तुझे हुआ क्या करने को मचला जाता है मेरा दिल ये बार बार पास्न मेरे तुव ना यू ना बन तुझे वना मुझे का तुव आती है शरम मेरे या या रामा दिल लगी ना समझो है ये दिल की लगी वो क्या कमर क्या चाल है तेरी अदाएं कमाल है देख लिए जो तुझे को कसम से उसका तो पुरा हाल है परियों में अब सरा में भी होगी वो खूबिया नहीं परियों में अब सरा में भी होगी वो खूबिया नहीं तुझे में जो बात है बात कि जी में नहीं वो मूही है याँख वेर रेंगा है हाइ अलकम टो इदिया काई सी यह बेटी मैं ठीक हूँ हाँ यू मैं ठीक हूँ दी कहा है कर दुझे कर बात करता है ऐके दी दी कि यहां दिदी तुम कि रोखकी रही हो क्या बात है बता, वह दोनों मुझे आप तक नाराज है वो तुमसे बिल्कुल नाराज नहीं है मुझे तक्रीफ होगी इसलिए ऐसा कह रही हो दस साल पहले उन्हें पिना बताए शादी करके घट से चले गए थी उसी गुस्से में मुझे अपने से दूर कर दिया अमेरिका जाने के बाद मुझे पूरी तरह से भूल गए अगर भूल जाते तो मैं तुमसे मिलने क्यों आती क्या हुआ भावानी तुम तो घर खाली करने वाली थी हर बार क्या महीं याद दिलाओं नहीं भाई जाब एक महीना और हाँ पिछले माईने भी तुमने यही कहा था ना छे माईने से तुम हर दिन यहीं नाटक कर रही हो यह कोई धरम चला है क्या बाइंजो लेंग्विज इज़त से बात कीजिए आप अपना किराया ले लेजिए हम आज ही घर खाली कर रहे हैं आप जा सकते हैं तुम फिकर मत करो दीदी मैं आ गई हूँ मैं तुम्हें कोई तकलिफ नहीं होने दूंगी ओके क्या भीडू तेरी वो अंग्रेजी बोलने वाली चम्या जोगिंग पर नहीं आई क्यों वो वो श्री में छादी नहीं करता इसलिए नाराज मी ह magic बادुरू तो और किया होगी तैरा वईया जब तरशादी नहीं करेगा तू यह अई यह ऐसा नहीं है भाइया के लिए में अच्छी सी लड़की भूना हो लड़की मिल गई तो भाई को कैसे बी करके मना लूगा तू कैसे मना है गाप बाप बहुत के सामने आती तो तो तरी हवा निकल जाती है अरे बापरे मेरी मेरी हवा निकल गई मैं तो जा मर रफ्मस्टोफ ले terrace एज मी में ऒड़काी जाती है मैं यजर सख़के प Ecuador में तो ंगकीlık में तो एा लड़की निकल फाट है रवरकी में आतर कि अब तुम अब तुम नाम वसंधरा नहीं है तुम कौन हो आप मुझे नहीं पहचानती है लेकिन मैं आपको अची तरह जानता हूं वो कैसे अभी थोड़ी देर पहले मंदर में देखा था आपको तुमने मुझे क्या समझ रखा है आप बहुत सुन्दर है आपके साथगी सुन्दरता आप तो एक तुम प्रीती जिंटा लगती है तुम होश में तो हो अरे आपको देखने के बाद बहला कोई होश में रह सकता है जो मैं रहूंगा पागल हो क्या तुम अरे सुनिये मेरी बात को समझ यह मैं आपने बड़े भाई के लिए लड़की की तलाश कर रहा हूं आपको देखने के बाद मेरी तलाश पूरी हो गई यह बता अपने भाईया के लिए तुम क्यों रिष्टा डून रहे हो क्या तुम्हारे घर में कोई बड़ा नहीं है है ु क्यों नहीं कर अच्छे काम के लिए बड़ा और चोटा क्या आप करिए कफिषाद करने के लिए एक लड़की घूम रहा है अरे पगली घूम रहे नहीं, ढून रहे हैं ओ राइट राइट राइट, ढून रहे हैं राइट, है प्रिया, है तुम कर भाई? आ मैं तो कली आई हूँ जा खाई पार आने के बाद एक फोन भी नहीं किया है, अपने पुरानी सहली से मिलने तुम्हें खुदी आगे हो नहीं तो राइट, मैं भी नाई पारी, तुम को इतना अवमान है श्री को हिंदी बिल्कुल नहीं आती है नो, नो, हिंदी मुझको जाती है ओ मैं गाद का रहा सत्यो, अब चांतो नहीं अप उनका नाम दस देखिया अब सामने आ तरिजेट को बैला मारा अब सामने आ, अब का चुपा बेड़ेर वो देखो, वो देखो, कुछ सर्की की वैजिते ही सत्यने उजे मारा अब तो कैल उसे को पकड़ लाओ, अपने आ पायगे दर जलो है ओके फ्रेञ्जु है कै गिर में डिया जड़ खुड थे कुछा मुझान टूब कर दिया दूंत तो कर्दियो खालाओ अब कर दिया शैंग को प्रोचिर भी फिसले विल्यकार प्रवाइगा आर इसके बाद दूंग गएगा वान प्रेख इज उलमा बात करतिया नहीं अचैनल पॉप्व्वाइब करें थे और पागवर्ड प्रिक पर भागुश्ट्र मार्ट में यह कि तू पुप प्रॉप्वाइब अए जो डुप अधिक प्रॉप सुनिए लड़कियों को परिशान करना अच्छी बात नहीं जाइए यहां से यह तरह गाव नहीं है कि जो कहेगा उस सुन लेंगे शहर है निकल आते कि अवा आते हैं स्थूल अब थांप अब भी एघ यहां अवाफ यहां हुआ यहां था यहां अड़ आ़ आझा यह जोर आख सुनिह तरुब ऑफ यहां आव मुश्पियों खिए नहीं है कि लू़कियों कि आ चाविए और आगें हुआ! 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 हाँ! quartz!! हुआ! कुआ बanno फिल्ग हमगे ड्राई बार्स फब क्या किविए और ठाग्व याज टाज एंगा रहा इंग है अजग ऑडाव पर नग ओर गड मुक अब टुछ अजग एंगाई है ऑज अ ओर अ गाई टर बुछ है ऑग ऑग ऑगा इंग इंग ऑगार इंगग जड़ाई अग फिर ग ऑग अ बड्ड़ग्ड़ हाँ हाँ आजो, खुराद आजए तॉन को, आज लूगेम पूर्टूरा, नाजबें। क्या बात है सर आपने अकेले इतने लोगों को मारा मैंने क्या किया सर मुझे क्यूं मारा कुछ नहीं किया इसलिए मारा चंद लोग मिलकर एक लड़की को बेज़सत कर रहे और तुम लोग खड़े तमाशा देखते रहे तुम लोगों में से कोई एक भी आगे नहीं आया या लोग एक लड़की की इस्जत नहीं बचा पाए तो तुम लोग देश की इस्जत क्या खाग बचाओगे च्छे क्या हुआ च्छोड़ो वह सब बाद में बताऊंगा चलो कि सुनिए भाबी इनी के बारे में बताया था ये मेरे भाईया अओ घोड ऐसे क्या कमाल की चमा के बाप साब भगवार की विडु अपने कितने टकले दे के लेकिन तीरह इसा टकला नहीं देगा तीरा टकला देखकर अपनको टेंचिन और रहे अप उन्हें पुने तो मजाग में मारा लेकिंग तुने तो इसे सीरिसली ले लिया बाप चो यह मैं भी नहीं जानता मगर कोई मेरे सब्सक्राइब मुझे गुसा आजाता है भीडू यह वीकनेस आगे चलकर तुझे बहुत दुखसान करेगी आगे क्या होने वाला है बगवानी जाने मैं अपने शादी के लिए कुछ दिन पहले लड़की के पाश रिष्टी के लिए लड़की को मैंने प्यार भरी नजों से देखा मुझे देकर शर्मा गई और मैंने उसके आगे अपना सर जुकाया मेरा टकला देखा उसने शादी करने से इंकार कर दिया और सब्सक्राइब कि मुझे तप अमारता है तो मुझे बास यादातीयित आरत अधिक से कुणा आरहा है ॥ैकि आप मजाक में भी मैं तुझे और नहीं मारंगा तच्पी नहीं करूंगा मुझे बाफ कर से चल बड़े भई आ रहे हैं चल चल काम कर अपना अरे क्या भईया आप जब भी आते हैं जल्दी में रहते हैं कम से कम एक दिन दो रुखिए नहर के प्रजेक्ट के बारे में कलेक्टर से बात करने आया था अगर मैं यहां रहूंगा तो गाउं में सब काम कौन देखेगा हाँ तेरे कंप्यूटर कोर्स का क्या हुआ खतम होने वाला है भईया मैं कंप्यूटर सॉप्ट वियर से जोड़ा हुआ कोई बिजनेस शुरू यह ना ठीक है बहिया आप जो कहेंगे मैं करूँगा यह क्या विया यह तावीज है इसे मंदर के पुजारी ने पूजा करके दिया है इसे बांदने से तेरा बुरा नहीं होगा और सुनो अपना ख्याल रखना खाना समय पर खाना रात भर जागना नहीं और सोने से पहले अब जी को याद करना है अरे ऐसे क्या दोत रहे हो इसकूल में था तब यही कहते थे कॉलेज में था तब यही कहते थे और आज भी आप यही कह रहा है ते मैं अब बच्चा नहीं रहा भीया बड़ों के लिए छोटे हमेशा छोटे ही रहते हैं ले यह रख ले ही गाड़ी रोख ए क्या हुआ दीदी यह वहीं है जिनके बारे में मैंने तुम्हें बताया था वो देखो ए गाव जल्दी आना ठीक है भाई मैं चलता हूँ जी बई चलो चलकर उनसे मिल आते हैं कोई ज़रूरत नहीं जो तुम समझ रही हो वो इतना महाम नहीं है वो तुम्हारा सूर्य पंडित मेरे पती का छोटा भाई मेरी शादी होने के बास हम दोनों उनकी गाउं गए थे उस घर में हमारा बहुत अपमान हुआ हम लोगों को इंसानों की तरह नहीं देखते थे इस तकलीव से मेरे पती ने शराफिकर जान दे दी जाइदार में आ इतना अन्याय तुमने कैसे सहन कर लिया यह कैसे अन्याय है कि एक बच्ची को उसकी मा से अलग कर दिया गया दीदी तुमने कानून के भी कोई मदद नहीं ली उस गाउं में जो सूर्य पंडित कहता है वही होता है कोई उसकी बात नहीं तालता वहां उसी का राज चलता है तब से लेकर आज तक में अपनी मासूम बेटी को मिलने के लिए दिन रात तरस्ती हूँ आज तो आज तो आप विचित्र बात कर रहे हैं विचित्र इंसान की बात हो तो सब कुछ विचित्र ही लगता है मैं तुम्हारे भाईया से शादी करने कली तयार हूँ क्या कहा अपने फिर से तो कहिए मैं तुम्हारे भाईया से शादी करना चाहती हूँ उस दिन मंदर में तुम्हारा गुसा हो रही थिया इतनी जल्दी दिल कैसे पेगल गया बदल गया बुलकी तो आदत है बदल जाना जब तुम्हें अपने भाईय के बारे में कहा था तो मैंने उन्हें कोई खास नहीं समझा लेकिन श्री को बचाते बद मैंने उनको देखा उनकी बाते सुनी एक औरत के बारे में उनके खयालात कितने अच्छे हैं ये बात मुझे बहुत अच्छी लगी पता है हर औरत ऐसे ही पती की इच्छा रखती है सत्या इसलिए तो मैं उनसे शादी करना चाहती हूँ आपके हां करने से क्या होगा अपनके बड़े वाई को भी हां करना मंगता है ना शहर की लग्किया उन्हें पसंद नहीं है कि सत्या चाहे तो कुछ भी कर सकता है क्यों सत्या बिल्कुल अपने भाईया की शादी के लिए मैं कितना वी जुट बोल सकता हूं आप तो ये बताईए कब चलना है गाओं इसमें सोचना क्या अभी चलते हैं ओके पापाजी रानी रानी क्या हुआ बेटी तुम लोगों का अकल है कि नहीं भी घेर में पानी डाल कर चले गए इतने लोग है लेकिन कोई कांटीक्से नहीं होता चीजी हड़ा हड़ा मेरे रास में से अबर से उत्रा हुआ एक पले शिता है तुम पीता का है प्यार तुम मा की ममता है तुम तुने हमी पाला है पन पन संभाला है देवता है तुम हमारा देवता है तुम अब कि रामपुर्ट रुकिए कि कि अजियो कि सुनियो कि है लैगे प्रफट पहले दाइया पेर कर नीच घर ने तुम टलगए अजए सुनिए तो यही है अप उनका ताज घाल नमस्कार छोटे मालिक, नमस्ते अंकल, क्या बात है से आगे, आपकी मदद चाहिए पिता जी, मदद और मुझसे, ये कौन है मालिक, ये वसुन्दरा है, नमस्ते मामा जी, नमस्कार, मामा जी बोली, छोटे मालिक, कौन है ये लड़की, आपकी रिष्टेदार है, मेरी यह क्या है मालेक देखी अंकल मेरे भाईया ऐसे तो शादी करने से रहे इसलिए चाहे जत्ना भी जूट बोलना पड़े लेकिन इसके साथ भाईया की शादी करланे है तिक अरे अजया को आञी इसके लिए आपको और भी नाटक करने पड़ेंगे एक जहापड लगाऊंगा मैं तेरा बाप हूँ तू मेरा बाप नहीं है बालू मैं अब बच्चे इतना सुब कुछ कह रहे हैं तो अब मान जाईए ना जरा सोचिए अब उनके परिवार की वो कितनी मदद करते हैं उनकी शादी हो जाए इस अच्छी बात और क्या हो सकती है अंकल प्लीज मान जाईए ना सूर्य पंडिजी को धोका देना तो बहुत बड़ा गुना का काम है पर अगर उनके शादी हो जाए ये तो बहुत ही अच्छी बात है जब अगर तुम लोग साथ हो तो मैं भी तुम्हारे साथ हूं आओ बेटी जल्दी आओ छोटे साब नह प्रिश नहिताहूं की तरह क्या खञा गर्व yag subscribe करने को मेरे को और कंज्या आपनान के रैल सचेंड आ लुए निगाल पॉوس करें कि माझळ भी TV लिखन दा erwी से हब एन्हां प्रहिस косश्ड मालिक hundred टेशषा मानिक चाहिद में गवरी को टीडिंद्र कराता हूँ हूं değer आधियननी पानी अद्धी मानी चाहिए विछ कराता हूं दिंफर कई मैं नहां लेता हूँ छोटे मालिक मैं जल्दी आता हूँ जल्दी आना कि अधिक कि अच्छी मालिश कर रहा है तो वां सर के साथ दिल भी ठंदा हो गया दस जन को खाना खिलाने वाला हाथ है सर आम हाथों से अलग ठंदा हो गया अधिक है पर थोड़ी यहां पे भी शाबास अब बस करूं करता रहा नहीं तो मार खाएगा एक एशर क्या यह सब कहां से सीखा रहे तुन्हें इस सवाल का जवाब बताना भी जरूरी है क्या नहीं दे सकता जवाब ठीक है बड़े भया से पूछके बताऊंगा आई से के प मामा तुमने शादी क्यों नहीं कि मुझे कोई लड़की पसंद नहीं अभी तक जितने मिले किजी का नक्त साई ठीक नहीं था इसलिए मामा उधर देखो पासमे मंदिर है वो भीमा के साथ कौन छम्या है जो इस तरव चली आ रही है हां गाहों की सारी ओरतों के लिस्ट मे देख लोगा अब चलो है हां हां यह बात है हां हां हर साल में व्रत रखती हुँ है अच्छा था कि अंकल आप इस आपको दूध पिलाने आया है एक सपेरा बनके नागिन की म्यूजिक में डांस करने आया हुमें यहां रूपी अंकल आप दांस करेंगे तो बहुत गंदे यह लड़की कार थी मुंझे मालूम नहीं कug दे करा हरा यह लड़की मेरे मुझा है है क्या बाद करेंfta मारे पापा कितनी कुपशूरें का वैती कि अपने माक के जैसे है अपने पाप उसके पा रहा तुझे कितनी बार समझाया नि जबान को कैची कितरा मत चलाया कर एक राहा चंप कतरा रहा । तुझे कितनी बारता जाओ जाए आई आई एक पसे आपका रास्ता देख रहा हूँ हमारा सारा परिवार यहीं पर है वो देखिए मैरे पापा और मम्मी और वो जो लाल रंगी डेस पैन कर खेल रही है वो हमारी रानी है आप यहीं पर रुकिए मैं सब कुछ सैक कर क्या था हूं रानी खेल रही हो रानी भाईया कहा है वह देखिये पापाजी वहां खड़े हैं तुमने नाज को दूद पिलाया पिलाया पूजा देखें बहुत अच्छा क्या बात है तो आप भी मन्नत का धागा बान रही है आपके मन में क्या है वह अच्छी तरह जानता हूं रहा हो सब यह मोतियों का हार हमारा खांदानी हार है कुछ देर बाद वो रानी के गले में नहीं रहेगा तो इसके लिए पूरे गाउं में शोष शरावा हो जाएगा तब यहार ले जाकर आप भया के हाथ में रख देना पहली मुलाकात में उन पर रंग जम जाएगा आपका कि तुम साथ होगे न अच्छ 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 में अच्छ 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 2 अधिए इस चागल ने आकर तो हमारे सारफ को आनचोपट कर दिया है इस बतार पेश्ट भी जो चाहिए यह केले लेकर यह हमेरा हाव वापस कर दें कर दो अधार अधार कर दो कर दो हुआ हुआ है कर दो प्रसका पर को ईता मैं आनलता आनलता संपिंग virtually कर fulfilling को documents मैं है और आनलता अजा जैस तो किसरा ये को उड़े बढ्रास वो में और आनलता से हमे मैं और आनलता कि तुम कौन हो बेटी यह मेरी भाण जी है कुछी दिन पहले गाउं में आई है बेटी तुम कितनी हिम्मत वाली हो यह हार सुर्य पंडित की मां का है अगर यह गुम हो जाता तो हमें बहुत ही दुख होता हां अपने हाथों से रानी के गले में डाल दो बेटी कि समय पर आकर आपने हार बचल लिए यह अहिसान नहीं भूलेंगे देखिए यह तो मेरा फ़र्स था इसमें अहिसान के क्या बात है आपने जो मुझे सम्मान देए मिरे लिए बहुत को यह सम्मान सदियो रहेगा आपने जो आसान हम पर किया है उसके लिए भगवान आपकी अबनों कामना पूरी करें बेटी चलो रांपूर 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 हैं हैँग। हुआ। और रांपूर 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 पता नहीं हेडियू, वाल इसे प्रव्लेमू यहाव फैरमृ प्रवल्लेमृ इसरें इप्र्रॉंग में रिख्विडे डाकेज। भंट्रवाट। अभी से ब्सट क्यास्श पुदिये सब्सक्राइब। यह सब्सक्राइब। वोल रही है आंव विलेज नेटिविटी ओव युमनेटिविटी वेडियों वेज़ को आप पिस लिग इटे वेजिए विलेज तो आप लिख लिख का हरिया? तिखाने को कह रही है नग्ली पकड़, जुबान पे रख, फूकमाल, सीटी वजा तुझे लिख नहीं है क्या निग्लिश पताना चाहिए मैने छोडे साब के पाथ सी का हूँ फिंगरी मुव मैं अखो फिंगरी मुझे अऐ आप यह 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 दो ने आप रहे हाँ यह न यह तेनली एक यह ल्ड़ तेस्टेश में अग्ल करतें अंगारीर रहे अरे पापरे, मर गए है बड़े मालिक, पिछले साव से इस साल में 200 गोनी ज्यादा माला आया है क्यास मिस सार कौन है आप? कौन है क्या? इसके ड्रेस, इसके चाल, इसके स्टाइल से पदा खलता है कि लड़की है अन्मचकल, तो यह दूंत रमें में? कॉलेज, त्सके प्रेम, मैं तो, क्या सही थकला है यहाद आया जहां क्यासे हना हुआ आआ हाँ है वे चो पर शॉकलों कि ऐसलिए सेदनीर इसक्राइद सब्सक्राइब क्लियुक क्लिकाहें तक तक धाया इसलमा रहता शाय कना रहे संथाय Customer इस पर डाकुमेंटरी परना चाहती है इसलिए हमारी मदद चाहिए ठीक है इसे यही रखोर सरा धंके कपड़े पहना अगर कोई जरूरत हो तो सत्या से मांग लेना कुए आषब यू टोस्ट्री आषब विचिए अगर्ची तक आर रहा जाए आफिए तपक्चो प्रहों और खाल आपर शेहर चले जाए हमारी मिद द्रीण प्रिण इते हैं पुछ मुझए इस वाल वाले गां वाले शिए अच्टी व ≈ एम दो खुड़ेदी के लिगे हैं गावालों हर साल हमारे गाव में कोई ना कोई एक खेल होता है पर इस साल एक ऐसा खेल आपके सामने और आपकी अनुमती से पेश करना चाहता हूं जिसे देखकर आप सभी लोगों के रॉंगते खड़े हो जाएंगे मेरा दावा ऐसा खेल आप लोगों ने नहीं देखा होगा जो भी मेरे सामने इस महावीर बैल को हराएगा वो मेरी नजरों में महान मत जाएगा अगर कुछ होगा तो इनाम में क्या मिलेगा घंता की बात करता है अभी बताता हूं क्या मिलेगा सुनिये सभी द्यांच से जो जीतेगा उसे अपनी भाण्जी का हाथ दे दूगा मैं मर्द हूँ पहले थोड़ी नहार मारूंगा उस लड़की को मैं दिखा देता हूँ भाई आज अपनी मर्दान की सावित कर दो अपया कहा जा रहा है भांजया दंगल में उत्रेगा तो लोट के वापस नहीं आएगा जीजा समझा इसको खाम का लर्गी का चक्कर में बंगा ले रहा है क्या कुने मूँ बंद रख बेटा तुझा थैंक्स यह क्या यह तो बड़े रुआप से उतर रहा है मैदान में अगर यह जीत गया तो इसकी शादी इससे करवाने पड़ेगी क्या अशु बोल ने हो बाप यह का खांग जीते का उस पहल से विडू जाबाश भाईया कि अच्छा पंडित को चैलेंज करने का अच्छा मोगा है हां मामा जी अभी देखो मेरा कवार दिखाई गावालो इस गाव में कोई मर्द नहीं क्या जो इस बैल से मुकाबला कर सके लगता है तब ने चूड़िया पहली है तम तो आओ इतना भी डर्ड़ नहीं आपके यह होने के बाव दाना आप शनाख वखे जा रहा है आप मैदान में उतरए मालिक और यह चलेंज हमें लेना ही होगा कि अदो उसके लिए ने जरूरत हमारा भाई सत्य है ना प्या उन्होंग्या पूछा है तू जाकर जवाब दे दे लेक अब लोगों ने मिलके जो प्लान बनाए था सारा गुडगोवर हो गया ने प्लान की बाट लगा दी अब क्या करूंगा इस लिए नहीं पड़ेगा अरे बचा तब शादी करूंगा लेकिन तुम बीच में क्यों आ रही हो अरे भूल जा क्या अरे मैं ही तो तुझे दूसरे गाउं से लेकर आया था अपने भाईया की शादी के लिए बूल जा आ प्योरी चोटे मारी बैल से क्या बाते कर रहे हैं क्या बाते नहीं बाप चोट अरे इसे ज़क क्या अ कर पैल अ belum उब सकतारीlement दिवो कि वूचा है नट कि वूब शरी किरी यूञ कि पाहली Tut aर बार कि वूब कि वो स्टाइब! वार्ण बकाजिकत वार्ण। अखेल आखेल अखेल आखेल अगा हाँ गावालो इतनी हिंबत और ताकत से बैल को हरा कर सूर्य पंडित ने सावित कर दिया कि वह महावीर है और अपनी भांजी की शादिए है कि हमने उस पैल को इसलिए हराया कि हमारे भाई की चान बच जाए ना कि आपकी भांजी के लिए कि अगा कि कि दिल कहता है प्यार से बाहो भर लो तुझको यार मन कहता है संग तिरको जाओ इस मस्तुबार में तुझे के तु चान ने रुप के तु रादिने दिल कहता है क्यारत बाहो में भर लो तुझको यार में मन कहता है संग तिरको जाओ इस मस्तुबार में जिसिय सुती सारे सब्ढे संच्छल um दिल के घथ र॥ हम तुम जो मिलते हैं पूल चमन खिलते हैं अपने प्यार के, अपने प्यार के सुरज भे राशन है, महकाई दुल्शन है, अपने प्यार से, अपने प्यार से छुड़ी खनके जो तेरी हवाओं में सरगम हो, सुर्य गरे जानती है जब हमारे संगम हो तेरे पिन से नम नहीं, कुछ भी तो यार में दिल कहता है क्यार से बाहों में भर लू तुझको यार में मन कहता है संग तेरिखो जाओं इस मुष्च भार में जाओं प्यार में तू करीब है मेरे और चाहूं क्या और चाहूं क्या मांग के तुझे रब से मांग लिया है सबसे और मांगू क्या और मांगू क्या बादल को सावन को मैं हो मूरिने तेरी साथे कूँ धिड़कल कूँ तू है जिन्दगी मेरी दिल को लाग में दिल बरती प्यार में दिल कहता है क्यार से बाहों भर लू तुझको यार में मन कहता है संग तिर कूँ जाओ इस मस्त बहार में उस्म की तु चाज ने रूप की तु रागिली बाहों में सनम की बैत रार में पाप के कंधे चड़के देखा वाबा तु ने गुबारा फोड़ा है हाती नहीं यह घुपारे की यह तु आए रानी अधी नमस्ते नमस्ते अधी आधी यह बेटी चाज़े ले जाओ लो मन्दिल लों लो हादी को केले खेला रही है का अभे वस्ति अगर नहीं है मामा अगर उस हादी को केले के साथ कील भी खिला दिया जाए तो अबे केले में कील रख्टा खिलाएगा हती पागल हो जाएगा भक्तर बच जाएगी यह चांस नहीं छोलना चाहिए मामा हम भी चलकर बेल खिलाते हैं अरे चुप इतना जोश अच्छी बात नहीं है मामा क्या है चुप कर अबे तुझे देखकर या जीजाजी को देखकर उ अब देखते जाओ मामा इसे खाते ही हाती चमक चलो के पीछे पीछे भागेगा और फिर चमक चलो मेरे उपर गिरेगा चमक चलो आके गिरी तो परवा नहीं हाती आकर गिरा तो क्या होगा तेरा मुबंद रख लिया अ-चमक चलो कर दो चरो जोलो नहीं Уूँ क्यून दो दो जने क्यून सो भित adoptक이다 कर दो कर सrière क्यून क्यून झाल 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 पापा जी आंटी आंटी रादी आपादी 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 पापा जी वहां क्यों खड़ियों पास आओ आज मुझे आपसे कुछ मांगना है पापा जी तुम ही क्या चाहिए बेटी मैं जो भी मांगोंगी देंगे तुम मांगों और मैंना दू ऐसा हो सकता है मुझे मां चाहिए देंगे ना पापा जी आप चुप क्यों है मैं आपसे पुछ रही हूं आप चुप क्यों है बोलिये ना पापा जी मैंने आपसे मां मांगी आप मुझे लाकर देंगे ना बताएए ना पापा जी लाकर देंगे ना बोलिये ना बोलिये ला पापा जी बेटी तुम्हारे लिए सिर्फ हाम है नहीं मुझे माँ चाहिए कहो तुमसे कोई कुछ भी मांगता है तुम दे देते हो आज रानी अपनी मांग दे ही है तुमसे बेटा क्या तुम लाकर इसे दे सकते हो क्या यह संभव है इतने दिनों से तो शादी से क्यों इंकार कर रहा है मुझे पता है सोतेली मा लेकर आओगे तो रानी को प्यार नहीं मिलेगा इसलिए जिसका कोई संभव नहीं है रानी से उस लड़की ने अपनी जान पर खेलकर रानी की जान बचाई है हाँ रहे उस लड़की के मन में बहुत प्यारे हमारी ही लड़की भी यहीं चाहती है कि तुम से शादी करके रानी के मा बनके इस घर में आ रहे भया इंसान कोशिश करे तो कुछ भी आसल कर सकता है ऐसी पत्दी नसीब वालों को मिलती है जो से समझ सके क्यों रहे शादी की बात आई तो बड़ा बन गया तू हाँ ऐसा नहीं है भया आप हमसे इतना प्यार करते हैं आपको भी कोई इतना ही प्यार कर ऐसा कोई आपके जिंदेगी में चाहिए न जब तक यह नहीं चाहेगा कोई कैसे आ सकता है इस घर में यह तो किसी की बात को सुनने मानने को तयार नहीं है बेटा अभी भी वक्त है उसे लेया अब यह सिर्फ छे साल की लगती है दस साल बात ही सोला साल की हो जाए तब कुछ इसके अपने ऐसे सवाल होंगे जिसका जवाब दे पाएगी मा बताये ना पापाजी मेरे लिए मा लेकर आएंगे बताये है एंगाज गोड़ थैंक्यू आओ, सो न्याय। आए, जौके रहतारएंगे आपना पर्या बाल का आत लेका या का और आपके है, तुनू आएंगे अए, है विचिल गल आचाल आचाल आचाल, आचाल और यह पार ब्याकिता शर्क पहुच्छ जाएगी पहुंचिंग अवें वेंड वेंडर्य याययय याययय व्डेटी इपार ऑन शेयल बाग जोओ आटीविट्टी अपन तो बंग देटीविट लिजिट लियाय बंग झाटीवड इतविट्विटी लिज पया दोर थी जोड़ ए पंग इस रांग मुझ तो सौपर बैल कहा मुझाओ मुझा ये ए उपर वगया कर में मी associates नहीं कलेकर अ एई मुझाकिे ये स्थी razor वह बोब फॉर्स नैचिवीच इसनाइस साइक एडीच आप अप्रेज है क्या प्या है भंगो भंगो नहीं भांग इस बेको ने दिया हूँ है टॉर्ट डिसंस्पाइब कर दिए उसके बाद तेरी बेरी ओके आहां आजा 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 मैं आप आना आप इस्रीड अभी पनी ले क्या था हूं अ यू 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 ओओ अरे मस्त निगाहों से जरा पिला पिला अरे पतली पतली कमर जरा हिला हिला अरे मस्त निगाहों से जरा पिला पिला पतली पतली कमर जरा हिला हिला तेया दिवाना हूँ मैं खाशिक पुराना हूँ मैं दिवान को सताना अज्ञा नहीं है जाना है यो राहा बगला है ये पुरा दोरा है मंचलो अहे मस्द निगाहों से जड़ा पिला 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 पतली पतली कमर जड़ा हिला हिला आगावा तोई यो खुले हुले अरी तूबी कास दिनायों कर तू इसन मेला है दर्या तूपानी अभी तूब कली है मैं हूँ भाव्या सयाना कली को आता है फूल मुझे बनाना जारी भाली कुली और कली देखतू यहा नई चांस तुमान कहना नतर नायों उप्तो दिखा जारी जारी अमज नूटी माने मज पेतो ना चक्तर चलाओ अरे मस्द निगाहों से जड़ा पिला पिला पतली पतली कमर जड़ा हिला हिला है यह यह शुकू शुकू है यह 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 शुकू शुकू मिल चीजे से हुँ मैं तेथे चेचे अगर को ना चख़ पज़तायगा पातो इयो घुले घुले गणवे जैसा मेरा प्यार मीठा तेरा तीखा बन मिठ जाएगा तू है समझदार इशाराही काभी है समझक न समझे ये तो नई नसाभी है नारे नाथ ये मस्ती चर्णी है नारे बापा नापास ला इच सुपर हिज है अपनी ये जोडी दिल से दिल तू मिला मिला मस्त निकाहों से जरा फिला फिला पतली पतली कमर जरा हिला हिला तेरा दिवाना हूँ मैं आशिक पुराना हूँ मैं दिवानों को सताना अच्छा नहीं है जाना अल्री है ये द्याओं मां बगला है ये है ओना थोड़ा है मांचला तुपर हिग है अपनी ये चोड़ी दिल से दिल तू मिला मिला मंगा जुद्र बैना ये तुम्हारे रोप में साक्षात महाल अच्वी स्वैम हमारे घर में बदा रही है अज़े घर की जिम्मेदारियोंको बहऊ को सौप दो ताकि हम लोगों की जिम्मेदारियों कम हो जाए बेटा यह हार मेरी माने है अपनी बहँ के लिए बरह्शा था हमारे संस्कार और पती को पत्मी भगवान का तर्जा देखती है इस घर के सारे जिम्मेदारी अब मैं आपके हाथ में सुखता हूँ पापा जी हमारी सबसे किम्ती चीज है रानी मैं जिन्दगी बर शादी नहीं करता लेकिन ये रानी है ना इस रानी की वज़े से ही मुझे शादी करनी पड़े क्या ये बात कहना बहुत ही ज़रूरी है मैं रानी को मा से भी बढ़कर प्यार करूंगी रानी जोली के पीछे क्या है आज के पीछे रे आख कर आख कि अग्याओ कि अंगूठी निकालो पालकिन मैं तुम्हार सामने हाँ चोड़ता हूं अगर ये बात बड़े सापको पता चल गया तो मेरी जान ले लेंगे ये बात बड़े सापको बदब मत आई भगवार के लिए बात बड़े शोर मत करो वरना सब लोग तुम्हारी सच्चा ही जान जाएंगे मैं जो कहूंगी तुम्हें करना होगा औस सूर्य पंडित के बर्वादि करने में तुम मेरा साथ दोगे मैं जो भी कहूंगी तुम वहीं करोगे ये आप कह रही है तुम्हें आग लगानी होगी अगर तुमने ये बात किसे से कहीं न तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा समझ गये या पुझे किस तरह के उल्जल में डाल रही है मैं भला ऐसे कैसे कर सकता हूँ कहीं मैं ये सब करता हुआ पकड़ा गया तो मेरा क्या होगा मेरी तो इज़त मिट्टी म मिलाने के बाद ही मेरे और मेरे दीदी के मन को शांती मिलेगे आप अपने सुक के लिए मुझका रीब की जिंदगी को तबाह करने पर क्यों तूली हुई है मैं हाथ जोड़कर विंती करता हूँ कि मुझ पर ऐसा जुल मत कीजिए मैं जो भी कह रही हूँ तुम्हे करना ही होगा नहीं तो तुम्हें अपने जिंदगी से हाथ धोना पड़ेगा तुम मेरी बात मानोगे तो बहुत ही अच्छी जिंदगी तुम अपने बाल बच्चों के साथ गुजार सकते हो बोलो कितने रुपए चाहिए तुम्हे था कितने बहुत है तुम्हे तुम्हे Pocket टेल हो से जिए झाल है है फ्यार, दुम्हेवे कितने साथ होले साथ होले तुम्हेभाष बड़े है तुम्हे पालाऴी तियो sporting Vaaja हिख कोई स्टासीन हिंदी सत्या ? नक्षठ्र नक्षठ्र तारे सामेन तारे लोड़ तैरे सत्या, तुपूछाइट यह पुच्छो करें रीकेट मैरिज्ट यह तैरे से नायी सुफूब इस दारे क्योँ नहीं इस नायी सु पीपले से प्रेंद ली इश्री क्या बात है आज बहुत हिंदी बोल रही हो अच्छा ये बताओ और क्या पसंद आया तो मैं तूर में जह रहा वो आग क्या कहां आग इश्री जल्दी सबको बला के लाओ जो I wascut क्या हुआ तुम भाग के रहे हो क्या बाठ है छोटे मालिक ने मुझे देख कंघ ली आ इसलिए इसलिए में भाग कर इदा है सत्या किसे ढून रहे हो कोई हमारे खेत में आग लगा कर इसी तरफ भाकर आया है क्या बात कर रहे हो कोई हमारे खेत में आग लगा कर हमारे घर के तरफ क्यों आएगा मैं तो यही पर खड़ी थी मैंने तो यह आपर किसी को आते नहीं देखा क्यों सत्या मेरी बातों पर क्यों सत्या मेरी बातों पर यकीन नहीं है पैसों के लिए तो मैं गलती कर सकता हूँ पर छोटी मालकिन मुझे गलती पर गलती करवाती जा रही है अब मैं तुम्हें बहुत बड़ा काम सौप रही है उसे बहुत डर लग रहा है इतनी जिल्दी डर जाग तो आगे क्या होगा मालकिन ये सोना पैसा ले जाकर मेरी दीगी को दे दो तुम इस मैड्रिस भी ये तुम रख लो अब जाओ अश्चेरी की बात है हमारे खेत में कौन आग लगा सकता है यही बात तो मेरी समझ में नहीं आ रही पर जिसने भी आग लगाई वो मुझसे बच्ट निकला हमारे ही घर का कोई आदमी ये खेल खेल रहा है तो तेरे कहने का मतलब यह है कि आग लगाने वाला कोई अपनी ही घर का आदमी है आप मेरा मूझ क्या देख रहे हैं मैं उस समय तक घर पर ही था तू चुपकर तू हमेशा बड़ों के बीच में आकर बेकाल की बाते करता र दिमाग खराब हो चुका है तो यहां से जल दी जा आप जिस तरह से सोच रहे हैं हो सकते आपकी सोच गलत हो हो सकते उन लोगों ने हमारे खेत में आग लगाई हो इस तरह किसी पर श्रक करना अच्छी बात नहीं है वो चाहे कितना भी चालाक हो लेकिन बच नहीं पाएग तु सारा खाना मुझे ही खिलाएगा क्या पंडिटी के लिए फोन है मालकिन ये लीजी हलो हाँ नमस्ते मंत्री जी बस बस हाँ हाँ हो जाएगा उमा शंकर जी हमारे गाउं में आ रहे हमारे पास जो मूर्ति है उसकी पूजा अपनी बेटी और दामात के हाथों से ठीर मालिक बड़ी दीदी मुझे आपकी छोड़ी बहन वसंद्रा ने आपके पास बेजा है इस ठेले में देवारा और तोने के बरतन है आपकी बहन को आप जितना समझती है उससे कहीं ज़्यादा तेज है सुरे पंडित को उसने अपने जाल में फसा लिया है और इस काम क पता है उन्होंने मुझे बहुत सारे रुपए दिये अपने सर की कसम खाकर कहता हूं सच कह रहा हूं एक और बात है क्या है क्या है कि न मैंने बहुत पी ली थी तो मुझे वह बात याद नहीं बाद में बताता हूं आए तो जो ढूंड रही है नहीं मिलेगा है मुझे सर क्या देख रही है इस जगय का मुझे कैसे पता चला जो जा रहा था वो सुना या चांदी नहीं हमारी इज़त थी हम अपनी इज़त आसानी से नहीं खोव सकते कोई भी औरत अपने पती की इज़त चाहती है मैं पहली बार ऐसी ओरत देख रहा हूं जो अपने पती की इज़त मिटी में मिलाना चाहती है मैंने सोचा था मेरे घर को रोशन करोगी पर तुम अंधेरा चाहती हो तुम्हारी इच्छा कभी पूरी नहीं होगी जिस थाली में खाया उसी में छेट किया हमारे साथ ये वि महान पूर्शो के महांता के बारे में तुम्हें नहीं सुना है क्या धुरापती को बचाने वाले भगवान कृष्ण के बारे में तुम्हें याद नहीं है क्या भावी को मा मानने वाले लक्षमन के बारे में तुम्हें नहीं पढ़ा है क्या वो सब स्त्रीयों को इज़त स सामने जुग जाते हैं यह है उनका करेक्टर मेरे भाईया ने जो कह दिया उसे आसपास के 40 गवं में भी कोई मर्द काट नहीं सकता अपने भावी को घर से बेज़त करके निकाल देना यही है उनका क्यारेक्टर एक मां को उसकी बच्ची से अलग कर दिया जिस इंसान को पू पुरी जिन्दे की कम पड़ जाएगी गोगे मेरे बड़े भाईया तुमारी बेहन से शादी करने के बाद बचने की उमीद बहुत कम है भाई मेरे भवानी से शादी करके मैंने बहुत बड़ी गलती की है जिसकी सजा मैं आज भूगत रहाओ क्या तुम मेरे एक काम करोगे जरूर करूंगा भाई मेरी एक आखरी खौईश है मरने से पहले मैं अपने बेटी को एक आखरी बार मिलना चाहता हूँ क्या तुम उसे ले आओगे चिंता मत कीजिए भाईया मैं उसे लेकर आओँगा साथ बड़े सब ठीक हो जाएंगे ने आप उन्हें घर कब ले आएंगे साथ साथ क्या बात है क्या तुम्हारे भाई ने यहां भेजा है मेरी जासुसी करने के लिए भाईया को कुछ कहना होता तो वो खुद आते कोई जरूरत नहीं थी उनको मुझे भेजने की मैं तो उनकी बेटी को लेने आया हूँ रुको मैं आपकी बेटी को तुम्हें नहीं ले जाने दूँगी पत्नी होकर भी आप तो उनका साथ नहीं नभापाई कम से कम उनकी बेटी से तो मिलने दीजिए हमारे परिवार के मामले में कोई नहीं बोलेगा जोड़ा लोगों से बात करो परिवार को छोड़कर क्लब में जुआ खिलने वाले औरतों से और किस तरह बात करनी चाहिए तुम लोग क्या जानो इस्जत क्या होती है इस्जत क्या होती है मुझे तुम्हारे परिवार से सीखने की कोई जरूरत नहीं है तुम्हारे परिवार के नियमों से ही मेरी जिंदगी नर्ख हो गई प्यार करके शादी करना क्या होता है यह तुम्हारे भाई को पता नहीं उसके साथ रहना ना रहना एक ही बराबर है भार में जाए, मेरी बला से. भार! अपनी बेटी तुम्हें नहीं ले जाने तुम्ही, मेरी बेटी मुझे जैदा हो. आपने सूर्य पंडित के अच्छाई को देखा, उसा घुसा लिए. सूर्य पंडित के गुस्से से कभी मन्चक्राना हो. मेरी बेटी, मेरी बेटी, मेरी बेटी, ले आये तुम मेरी बेटी को, बस अपनी बेटी को देख लिया, अब मैं आराम से मर सकता हूँ. नहीं भाया, डॉक्टर ने कहा है तुम्हें कुछ नहीं होगा. नहीं रहे, अब तुम्हारा डॉक्टर भी कुछ नहीं कर सकता है, अपमान ना सैकर, मैंने जहर ले लिया है. क्या, या आपनी क्या कर दिया भाया? मेरी लिए दुख ही मत हो, मैं अपने बेटी के बारे में सोच रहा हूँ. मेरी मरने के बाद मेरी बेटी को भवाने के साए से भी पचा कर रखना है. वो अयाश औरत मेरी बेटी के क्या बरवेश करीगे? मेरी बेटी को अपने पास ही रखना. तुम्हें मेरी कस हो. आप इसकी चिंता न करें भईया, आपकी अमानत को मैं पालूँगा, अपनी जान दे दूँगा, लेकिन इस पर आच नहीं आने दूँगा. भईया? तुम्हारी बेहन ने हम लोगों के जिंदगी में आख लगा दी. और इस तरह हमारे बड़े भईया हम लोगों को छोड़कर इस दुनिया से चलेगा. मेरे भईया तुम्हारी बेहन की हरकतों को नहीं भूल पाए, इसलिए उन्होंने शादी भी नहीं की. और तुमने मेरे भईया से इसलिए शादी की उन्हें बरबाद कर सको? तुम उसे बरबाद करना चाहती थी, जो तुमारी भती जी को जान से ज्यादा चाहता है? भईया के पैरों की धूल के बराबर भी नहीं हो तुम. भावी तुम मेरे भईया से शादी करके उन्हें धोका देना चाहती थी न? अगर तुमने उनकी बेज़ती की, तो वो ये कभी नहीं सहपाएंगे? वो जीते जी मर जाएंगे भावी, अपनी इस्दत उन्हें जान से भी प्यारी है, उन्हें बेज़त मत करो. अगर तुमा बेटी, सुर्य पंडित की पत्नी होना बड़ा सौभाग है, नसीव बालों को ये ऐसा पती मिलदा है, निस संदे ये तुम्हारे पिछले जनम के सुकर्मों का फल है, ऐसे आदश इंसान तुम्हें इसलिए बती के रुपने मिले हैं? आप यहाँ? ऐसी हो बेटी? मैं बिल्कुल ठीक हूँ. दिल को तसली हुई? मुझे बिना बता है शादी कर लिया, तुमने थोड़ी नाराज़गी है, बेटी. सुर्य पंडित जी के साथ तुमने शादी किया, इस बात के मुझे खुशी है. तुम्हारी बेहने जो गलती की थी, वो तुम्हें नहीं करनी चाहिए, पर तुम भी वही गलती करने जा रही है बेटी. इतने सारे लोगों के लिए वो भगवान है पर तुम्हारी बेहन के लिए ऐसे क्यों नहीं है बदला लेना ही इंसान का गुन नहीं होता हमारे दिल में भगवान ने प्यार भी गिया है इसलिए बद्ला लेनी की भावना को त्याग कर, अपने दिल में प्यार की भावना को जागर्ट करना चाहिए. मेरा कहना, मानना या नमानना यह तुम्हारी मरजी है, लेकिन उनके जैसा कोई नहीं है, यह सभी लोगों का कहना है. इस बात के साक्षी हैं इस मंदिर में स्थापिस सभी देवी देवता मैं चलता हूं मुझे माफ कर दीजिया जूट को सच समझ कर और सच को जूट समझ कर मैं आपको बर्बाद करने के लिए इस परिवान में बहु बन कर आई थी आप जो समझते हैं मैं वो नहीं हूं मैं भवानी की बेहन हूं यह सब जानकर आप मुझे माफ नहीं करेंगे आप मुझे जो भी सजा देंगे मैं भुगतने के लिए तैयार हूं कि अधिया भावी भाईया सुन लेते तो अनर्थ हो जाता यह सच तो उन्हें कभी न कभी पता चली जाएगा सथ्या आपकी जिन्देगी क्या हो जाती आपने सोचा है अब यह सच आप भाईया को बताने जा रही हैं आपका मन बदल गया है बस इतना काफी है एक आदमी अगर सो जूट भी बोले तो कोई बात नहीं होती पर एक और एक और एक जूट भी बोले तो कोई मर्द इस बात को सेहन नहीं कर पाता और आप भावानी की बहनों यह तो भाई कभी सेहन नहीं कर पाएंगे सत्या आप बदल गई हैं आपके मन में कोई पाप नहीं है अब आप सारी चंता है छोड़ दीजिए आप भाईया के साथ खुश रहिए कि अगर आप उन्हें सच बताएंगी तो वो मुझे भी नहीं छोड़ेंगे कि वादा कीचे आपने नहीं कि वादा कीचे पंडी जी ने सुहाग रात का मुर्थ आप तक नहीं निकाला अरे बापरे यह तो फिर से इंगलिज्ज में सर खान्या गई बहुत बीज़े लग रहे माली की सुहाग रात है तारा बंदबस्त मुझे ही करना है ऐसा क्या है यह स किसी पाइब है माली किसे रात में पढ़ पढ़ के पढ़ पढ़ के सुहाग रात बनाएंगे है पात पूछाओ कि अ सब्सक्राइब कर दो ने बात बात बोलू बड़े माली ने तो शादी से पहले किसी लड़की को आख अँठा कर भी नहीं देखा तो वो सुहाग रा किसे मनांगे अैसी कोई बात नहीं जो उनको ना मालूम हो उनका नाम सूर्यपंडे थे जानता नहीं जुक्त झाल क्छेंगा झाल पहका पहका है तमा तू चो पास है तू है सामने फिर भी खूँ मुझे तेरी प्यात है आ मेरी वाहू में ओ सनम कहता है प्यारा मौसम कहता है तारा आलम कहता है प्यारा मौसम कहता है तारा आलम महकी महकी है तू चो पास है तू करीब है फिर भी जो मुझे तेरी आस है निसपा त्रबरी निसपा करा आलम करेंग महकी तू बंधन ये दो दिल का तूटे कभी ना हात्मों से तेरा दामन चूटे कभी ना सजना जी तीरी बिंटो मैं हूँ अधूरी तीरी बाहों मिया गिल मैं हुई उपूरी तुछ को ही चाहता तुछ को ही पाया आख तुछे नया जीवन मैंने दो पाया तो जिस एक जाह हम तो जाए आज हम दम साज मेरे दिल का मैं तेरे दिल के सरगा हूँ पहका पहका है तमा तुछ उपास है महकी महकी है फिसात तुछ उपास है तुछ मेरी धडकन है तुछ मेरा व्यार तु मेरी चाहत है तु मेरा शिंगार तु मेरी खुशिया है तु मेरा दर्पन तु मेरी धुनिया है तु है मेरा जीवन मीवन तु तु मेरी मिलन औहर पल महिए मेरा तर से तुझ को चुपालों आजा तुम्यकी मतर से कीरी छुबन से मैं तो विने लगी वश्क नम एको रहा है मेरा तेरे प्यार में ओ जानम महकी महकी है तुझा पास है तू है तामने फिर भी तू मुझे तेरी प्यास है वाहो मी दाभने कुल ओ तनम प्यो करने पास है तू है तू हरा तू हरा तू फिर प्यास है तू है kuntitब का तू करते छे से प्यायर में ओ तू हäre तू है करते में भी एल देखें किशनराओ जी उस मंदिर से लेकर उस इमली के पेड़ तक वो जो तालाब दिखाई दे रहा है उस तालाब से रोड तक सारी की सारी जमीन अपनी है इस पर मैं बहुत बड़ा कलब बनाना चाहता हूँ और स्वेमिंग पूल किस किस जगह पर होने चाहिए यह मुझे डिटेल में स्केज बना कर दीजिए और बाकी के काम मैं देख लूँगा अरे चोटे साहब आप यहां पर पंडे जी आई आई अच्छे समय पर आए मैं एक कलब बनवाना चाहता हूँ कोई अच्छा मूर्थ इस तरह से अपने गाउं के नाम को क्यों मिट्टी में मिलाने में तुले हूँ चोटे बाबू यह उचित नहीं है यह बूड़े मैंने तुस्से मुरत निकालने के लिए काला सला नहीं मांगी यह मेरी जगह है मैं यह कलब बनाओं यह शम्चान मेरी इच्छा है ज्यादा समझाओ मात वणना यह बना दूगा यह बात मैं सुरिय बंडित को बताने वाला हों तो या वह शुद्धीक को बता दुगा कर दो दूख हो अब जांगा सुल्य बंडित को बता है ढुरे पैजरी जी किसने किया है हुँ है भूब है वो गया बस सबका काम कटम हो गया क्या करति दूने उस मंदिर में रहने वाले पुझारी को मार दिया मारा तो सही पर तैने पूरिय तरहे से कटम नहीं कर दिया उसके बारे में सूर्य पंडित को पता चल गया होगा अब तो शेर की तरह गुर्णातावा इधर ही आ रहा होगा तुझे मारने के लिए अब तो वो तेरे हाथ पाव तोड़ डालेगा अभी तो तुम्हारे पिताजी भी गाव में नहीं है अच्छा तो यही होगा तु यहां से भाग जा भाग जा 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 तुखाट के रिचे चुम्हारे यह चुए कि तने ड़ना बंध करो यह तो मेरा प्लान था कि मैं पुजारी को मारूंगा और सुर्य पंडित से जाकर बताएगा एए तुम सोस्ते हो सुर्य पंडित आएगा और यह दरक अरे पाफ़े यह तो सेर की प्रे गुजाता वाहरा है हुआ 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 है हुआ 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 ह कर दो हो एट टब ही ऑट ये अ हम आग सकताता है कि हार्व ए अ कर दो औराव सय कि Him कर दो MARC टोगा डोगा दोगा कि अगई चोड़ी ने अपनी जिन्दीगी में कभी किसी के आगे हाथ नहीं जो गई लेकिन आज तुम्हारे आगे जोडता हूँ मेरे बेटे से बहुत बड़ी गलती हो गई है उसे माफ कर दो वो पच्चा है तुम्हारे बेटे ने कोई गलती नहीं कि कि उसे माफ कर दिया जाए उसने पुजारी जी को मारने का पाप किया है सही कह रहे हो पर अगर ये बात पुलिस और कचाही तक जाएगी इससे हमारी बदनामी के साथ काउं का नाम भी बदनाम हो जाएगा ये इसकी पहली गलती है इसे माफ कर तो इस बाप के लिए हो सकता है, भगवाने से माफ कर देता, लेकिन मैं नहीं कर सकता। मियार सब के लिए बराबर है, अगर मेरा भाइ भी होता तो मैं उसे भी माफनी करता। इतना होने के बाद अगरा बेटा जिन्दा है तो इसका मतलब यह है कि इसे सजा मिलेगी और वो भी मेरे हाथों से सुर्य पंडेट कि आप पीगी बिलनी के तरह इससे क्यों डर हुए है ऐसी कोई बात नहीं मुझे तो डर है कि जैसे सुर्य पंडित ने भूपती के बेटे को जेल में डलवा दिया है कहीं उसी तरह वो मुझे भी जेल में डलवा दे सारी जिन्दगी बरबाद हो जाएगी मेरी नहीं नहीं डलवाएगा इसलिए वसियत मेरे नाम कर दो अब यहां मेरे जान पर बनाई है और तुझे वसियत की लगी हुई है तुम लोगों को यहीं नहीं छोड़ूंगा मैं तुम लोगों से सारी बातें उगलवा कर अपने साथ जेल के अंदर ले जाओंगा समझ गए तुम ऐसी गलती मत करना वर्ना सत्य तुम्हें जाओं से माडा लेगा इंट अब लोगों सन दकाुक्त विसलैरिय और च्ण्रूंग यहां ofdeutalo १ेa गए नजाहीय आप लोग क्यों झाञ्स करता विसलूंध विलेशिया लाइक तू लाइस डांसेंग चीन स्वाल मारी वाला बातरी वाल वाला डोल बजाएगा अंकर आपने जुक्वा दम में लावनी ऋपर रखोगा असस्क्ती को बांते साड़ी को बांदो एक करम आगे निकालो शाथ भी आगे करो इधर करो उधर डांस शुरू करो ए झापर कंडी गूँ अपर देख और जटर यापलों कि इस पूंपन लगा रखा विलेज भी शॉंग विलेज डेंस। तो शुर्वेश को दूचरों ने मों हमेशा में दिंडिंधिंडिंडिंडिंग्डिंग्डिंग्डिंग्धिए। यह सब तर विलेशने इच्छी विची है ना किसने कहा ये निटिविटी है सही काओं कि संस्कृति क्या है मैं तुम्हें बताता हूं आओ कर दो था था कर दो लाकों का रड़ो में गाउं हमारा है दुनिया में सबसे न्यारा है कर दुनिया में सबसे प्यारा है को यलिया बोले रे पुर्वयां डोले रे जन्नत ये गाउं हमारा है परियाली हर्सुझो में खुछ वाली धर्ति चुमें कर दंगीत पवन में गुंजे नदियों में सर्गम बाजे तुम जब खोले पलके शुझी का डंगरू डंके डंदमा डंदम डंदम वली धोल बजाओ रे जाम जम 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 जरा ज्रो्म गिना जोरे लिए Пपनौ रे 10 डंदम डंदम होल बजाओ रे ठंटामजँ संवी तो all बजाओ को रचछाम जरा जिना के न चूरे अक्ति और्ता है piram हर हर महादेवरे बोलो शिव शम्धो की जर बोलो हर हर महादेवरे नम दम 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 दोल बजाओर चम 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 तरा जूम के नाचर लेते हैं प्यार हम तो प्यार लेते हैं मिल जुलके रहते हैं रहते हैं लोग गरों में और मकानों में हम दिल में रहते हैं हम तो हैं दिल वाले मस्ताने भाशा महबत की हम जाने खुशियों की फस्तने लगाते हैं मंपाल राग हुगाते हैं तीतां तीवापी है राम जैसा वैया है डंदमा डंदम डंदम डोली डोल बजाओ रहे चम-चम-चम-चम-चम जरा झों के न् साशो है पर दोगा भार्ट हुआ है यो नहीं को अएउड़ और प्रियों को याइड़ साइड़ अडिकर दो लुट को वगॉड़ पर दो हा थो प्रोबगे दो पर रचे थो वो पुट को भी है दिल में उमंग है तो रोज दिवाली है, हर रोज हो ली है पैसा की ईद जहां खुशियों का पहरा है, वहां रोज दशेरा है जो प्यारा सा दिल है रखता, उसमें ही तो लप है गज़ता एपा घर परिवाने जिस्तों मेरे, जीवन में उसके नसीद फुए तो डोले चरके आजा मेरे घर, एंगे ना है डाम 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 फुले डोल बजाओ रे आजा की आजा मेरे घर शीवन मरा क呢 लुपवखंग मेरे ज चुब SW तो लुपवखंग के रह वे तो लुपवखंग मा डाम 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 प्रोड़ो करें उताओ नताओ आरू। नमस्ते से नमस्कार प्राभाकर आप के आने के वजह है जब भी मैं इस तरफ आता हूँ मैं आपसे मिलकर जरूर जाता हूँ पर इस समय मैं ड्यूटी पर हूँ सर मुझे माफ किजए ड्यूटी पर हाँ सर शहर में एक आदमी सोना बेचते हुए पकड़ा किया उसका कहना है कि ये सोना आपके घर का ही है देख लिजे सर ये जेवरात पैशा लिए ये जेवरात तो हमारी ही है पर इसे किस ने चुराया रामस्वामी उसे ले करो ये सर ये ये वही आदमी जो हमें बिला था जिसे घर के किसी आदमी ने जेवरात दिये थे वो कौन है ये पताने से डर रहे एसा ही साहाब ये मामला हमारे घर का है इस फें घर में ही रहना चाहिए ठीक है सब्सक्राइब था खिए्द्राइब प्ता मिविर ने बेखिए आआएब अभाव प्ता हम मैं बताऊगा, जरूर बताऊगा मैंने दिये उसे तूने? हाँ मैंने, शहर में जेवर बेचने, मैंने ही भेजा था उसको तो जेसकी क्या जरूरत पड़ गई घर में सारी चीजों पर तेरा पुरा अधिकार है तो फिर तुझे इस तरह चोरी करने की क्या जरूरत पड़ गई कहता क्यूं नहीं जब तेरे लिए ये अपनी जान दे सकता है तो पैसे क्यूं नहीं दे सकता तुने विश्वास खात किया है इसके साथ ऐसा नहीं है बाबुजी बार बार इनके सामने हाथ पहलाना मुझे अच्छा नहीं लगता ये क्या कह रहा है तू होश में तो है भाई कह रहा हूँ जो मुझे बहुत पहले कह देना चाहिए था सत्या ये क्या बोल रहे हो भावी ये भाईयों का मामला है आप बीच में ना आएं मैं शहर में रहकर अच्छा सा बिजनेस करना चाहता था पर मुझे भाईया ने इस गाउं में रहने पुका मेरी इतनी पढाई मेरे इतनी सारे डिग्रियां आखर yay सब मेरे किसकाम की सद्या अगर तुझे विजनेस करना ही था तो एक बार उसे कह दिया हो था लेकिन तुने अपनी ही घर में चोरी करके इस काउं में सुरिपंडित की इज़क मित्टि में मिला दिया है चोरी, आप इसे चोरी कहते हैं, क्या इस घर में मेरा कोई अग नहीं, मैंने सिर्फ अपने हिस्से का पैसा लिया है चुप ना समझ, बेटा, बेटा वो ना समझ है, उसकी बातों को दिल पर मत लेना वो छूटा है, दस रुपए भी वो कभी, दस कतन दूर से मांगता था, लेकिन आज वही मेरे सामने खड़ा होकर, बराबर का, आख को मांग रहा है, बहुत बढ़ा होगे हैं, बहुत बढ़ा होगे हैं वो इतने दिन तक मैं गर्व करता रहा कि हमारी सोच एक सी है, वो बेरी कलती थी, इसके प्यार के देखावे को, मैं हमेशा से अपना गर्व समझता था, समझता था, मेरी बात इसके लिए आश्रवाद है, वो आश्रवाद इसके लिए श्राप है, यह मैंने आज जाना हम दोनों में इतना प्यार था कि कोई अलग नहीं कर सकता था लेकिन इसके आज की बातों ने मेरी आखें खोल दी मुझसे छोटा होकर मुझसे ज्यादा समझदार हो गया है कि एक को जी तेरा हाक ही चाहिए ना कि पिता जी तुर्या वैसे तो दोनों का बराबर का है लेकिन मैं इस घर को बाटना नहीं चाहता मुझे तौलत का कोई लालच नहीं तब इसे दे दो एस तब इस दो आई ये कैसे मुश्किल की धरियां आई कैसे ये वक्त में लेली हैं अंगडाई राम थे लच्मन की फूलों थे गुर्शन की हो गई ये कैसे जुदाई इश्वर ये क्या हो गया क्यों ऐसासी तम हुआ मस्ती इन आखों में क्यों भरती इतने आस्म सत्या सत्या सब के सामने तुमने मेरी इज़त बचाई अपने आप को दोशी ठहरा है तुमने तो मुझे बहुत बड़े संकट में डाल दिया इससे तो अच्छा होता कि तुम्हारे भाईया मुझे कोई सजा देती और मैं अपने पापों का प्राश्चित कर लेती मैं आपको उनके सामने दोशी नहीं देख सकता आप उनके साथ हमेशा खुश रहो मुझे और कुश नहीं चाहिए मेरी खुशी के लिए तुम अपने भाईया से अलग हो जाओ ये तो गलत बात है भावी कुछ गलत नहीं है पाप बेटा और भाई-भाई अलग हो जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है पर एक पत्मी पती से अलग हो जाए तो लोग उसे चरत्रहीम कहते हैं भावी अरा ङगर आप दोनों अलग हो जाएंगे तो आज जो सारे गाहुवाले उनका समान करते हैं भाई क्ल उनपर हसींगे जो उनके सामने सर जखा कर बाते करते हैं वह लोग कल सीना तान कर खले हो जाएंगे और जीते जी नया साकता ही नहीं होने दे सकता चाहे मुझे जो भी करना पड़े अपने भाईया से इतना प्यार करते हो उनसे कैसे दूर रहोगे सत्या माभी मैं जानता हूँ भाईया से दूर रहना मेरी लिए बहुत ही मुश्किल है पर आप दोनों की खुशी के लिए मुझे दूर रहना ही होगा इतने अच्छे परिवार को मेरे दीदी ने जिद में आकर अलग किया था और अब तुम दुन भाईया को मैं अलग कर रही हूँ उम्र में तो छोटी हूँ पर रिष्टे में तुमसे बढ़ी हूँ तुम्हारे पहे में उच्छो सकती पर नमश्कार करती हूँ कि इए बात नहीं है और बढ़ा से हमरे भी जगड़ा लगवाय रहे हैं नाट को इनके तलर में जहर मिलाए कर हमने पकड़कर बहुत मारें नाहीं साहब जात को भीच बिलाकर हमें उन्हें मारने क्या ज़रूरूरत है उन्हें ताला में जहर मिलाते हैं अपने आखोंसे खुद देखा था सुर्या पंडित के सामने का हम जुट बलेंगे देखिए इतने सालों से हम एक साथ मिलकर परिवार की तरह रहे हैं अगर किसी से गलती हुई है तो हमें उन्हें समझा कर शांत करना चाहिए जात के नाम पर एक दूसरे से इस तरह है लड़ना जगणना ठीक नहीं है तापा तुम्हारे जैसे दो चार और ग्याता यहां पर आ जाए तो इस गाउं का ता उधार ही हो जाए सुर्या पंडेट अपने घर में खुद के जगड़े तो तुमसे समलते नहीं है और चले हैं गाउं को समझाने के लिए सूर्या पंडेट अपने घर को तो समाल नहीं सकता गाउं को क्या खाक समाले क्या रहे क्यों भई मैंने थोड़ी सी सच्चाई क्या कह दी सब के सब मुझ पर बरस पड़े इसे किसी ने कूछ नहीं कहा ? अरे पूछो इनसे खुद के घर में भाई भाई से लड़ रहा है बैठो बैठो आपके चीक दे चिलाने से कोई डरने वाला नहीं है तुम्हारे और तुम्हारे भाई के सारे कारनामों को बड़े बुड़े बच्चों को चन्ना मामा की कहानी की तरह सुनाएंगे और तुम यहाँ बैठे सला देते रो कायदे कानून सिखाते रो बस बहुत करली तुमने सेवा अब भर जाओ और आराम करो रिष्टा ये दिल का और रवा बनाया क्यों भाई ते भाई वो गया पराया क्यों पूलों में काटे उगे दिश्टों में ख्रहन लगे शाया दुम का ये ताया तू कैसा है ये दमाना हो जाए अपना वेगाना कैसी है ये जिंदगी कैसी है ये जिंदगी फूलों में काटे उगे रिष्टों में ग्रहन लगे कोई जाने नोई कैसी है ये जिंदगी आप इस तरह चुप क्यों है कुछ नहीं वसुंदरा क्या बात है मेरे सामने बात करने की तामने खड़े होने की किसी की हिमत नहीं थी और आज वही लोग बीच काओं में मेरी बेज़ती कर रही थे घर नहीं समाल पाया तो काओं क्या खाक समालूंगा ये उनकी गलती नहीं थी मेरी गलती जो मैं वहां गया और इसका कारण है मेरे जान से भी प्यारा मेरा भाई वसुंधरा पता नहीं मुझसे ऐसी क्या गल्पी हो गई सोचा था पर लिकर वो बड़ा आदमी बनेगा पर वो मेरा ही अपमान करेगा ये मुझे पता नहीं था अगर वो मुझसे मेरी जान भी मांग लेता तो मैं खुशी खुशी दे देता पर वुझसे हक की बात कर रहा था वो हमारे भी दीवार ख़़ी कर दी यहीं बात यहीं बात मेरे मन में खटक रही है वसंदर आप पता चला कि जुनिया में प्यार व्यार नहीं होता है सिर्फ एक जिम्मेदारी है मैंने एक भाई का फर्ज अदा किया और वो मुझे छोड़कर चला गया कि मुझे बिल्ली को सुर्य पंडित के सामने नहीं दिखाना चाह रहा हूं इसलिए अपना मूँ बंद करके रखा हूं मेरी बात नहीं समझे वो किसी भी समय मुझे बुला सकते हैं तो जाना अरे जाओंगा तो मेरे दो टुकड़े कर देगा वो अगर नहीं गया तो यहा पाउजूद मेरे दो टुकड़े होने की बात करता है अपना आपका नहीं अपनी मा का वेटा यह वाप जिम्राओ जी जा हुआ शुर्य पंडित जी ने आप लोगों को बुलाया है आ रहे हैं पर पंडित जी ने हम दोनों को क्यों बुलाया तल उनकी बेटी का जनम दिन ह जय हुआ दिन दर भगवाँ जदित की आप लोगों को कि नमस्ते सुर्य पंडित जी नमस्ते और एक अपते बाद पुशकर आरहम हो रहा है पारे साल में एक बार यहां पुशकर के दिनों में ही ठिद्धिश्चर आले के श्रीवलिंग प्रतिश्चा करके रुद्रा विशेक करने की प्रधा चली आ रही है पिछली बार आपके माता पिता ने अभिशेक किया था यह अभिशेक पत्नी के साथ करते हैं इतने दिनों अपने शादी ने की हम सब सोच रहे थे कि यह पूजा आपी से कराएंगे भगवान की किरपास से आप आपकी शादी हो गई है अब आप दोनों को यहां रुद्रा भिशेक करना होगा जिससे आपके गाउं का ही नहीं सर्वजन का कल्यान निश्चिक ऐसा ही होगा अभिशेक के लिए तैयारी कीजिए आप जितना भी खर्चा होगा उसकी चिंता न करें उस परमिश्वर के रुद्रा भिशेक से गाउं का लाब होगा और मजे क्या चाहिए सबी गवाहों के बयानात को सुनने के बाद अदालत मुझरिम परकाश को मंदिर के पुजारी की हत्या का आरोपी करार देते हुए उसे कानूनी तौर पर यानि आईपीसी स्टेक्शन 302 के तहट मुद्दई परकाश को फासी की सदा सुनाती है इतने हिम्बस उस्दूर्या पंडित की इतने हिम्बस मैंने उसके सामने हां पैड़ जोड़े उससे शुर्या पंडित की लास चाहिए 24 गंड़े के अंदरah सकते कि क्या नहीं कर पाइंगे तुर्य पंडित करना ज्यादा बोलेगा तो तुझे भी काट डालूंगा मैं ऑल सुर्य के परिबार का सरफ लाज कर दूगा हंत पता लेख नहीं होगा ही समय में सुर्य पंडित और उसके भाई की लाज मेरे सामने होगी मेरे समने श्री क्या बात है सत्या चलो सामान मांदो हम कहीं जा रहे हैं हाँ श्री अब हमें यहां से जाना ही होगा हम लोगों की तकलीफ हो देखकर वसंदरा भाबी कभी भी भईया के सामने सच्चाई बोल सकती है इतनी मुश्किल से दोनों की शादी करवाई है अब मेरी वज़े से दोनों अलग हो जाएं यह मैं कभी नहीं सहबाऊंगा श्री इन परिस्थितियों में हमारा यहां रहना ठीक नहीं चलो सामान मांदो नमस्ते पंड़ी नमसकार पंड़ी हमारे घर लड़की पैदा हुई है अपने शुब आश्रिवात के साथ इसका नाम करन कर ठीक है क्या नाम रखे इसका जो आप ठीक समझें वसंदरा पुजा का समय हो जाए नमसकार वसंदरा उस बच्ची का नमत्र वसंदरा क्यों रखा जानतंयों वो बच्ची भी तुम्हारे जैसी संसकारी बण जाये बड़ी होकर वो भी तुम्हारे जैसी गुनी बने इसलिए रखाया आप तो यूँही मेरी तारीव कर रहे हैं मेरी दिल को आप समझते हैं यह आपका बड़ अपन है और ते अच्छे पती के लिए भगवान सब रातना करती हैं मुझे तो पती की रूप में भगवान मिल गए क्या रहे काओ छोड़कर जा रहा है काओ तो क्या मैं तुझे दुनिया से ऊपर भेज़ दूगा उदर तेरा भाइर उत्रा विशेख करने जा रहा है वो भी कुछी मिंटों में बम के धमा को से पूड़ जाएगा भया वारो से देल चाहाँ जाओ थे जुझे कि रहे हो से बीजह को बाजिया को काबर करूड़कर को क्यों कुछड़ की प्रता है बसु क्या हुआ हूआ कि कुछ नहीं है खर जो, पर जद हुआ है। मैया है, काड़ी आलिए, चल्दिकरो driver, काड़ो को है, हाँ, चलो आईये पने जी, नमस्कार, देर घायुश्मान भौवर, पने जी, भगवान की करपास से आपके पास सब कुछ है, और आपके पास सब कुछ है और बहुत जल्दिक संतान भी प्राप्त होगे पने जी, ये लिजे पुजा के बस्त पहन कराईए, बाद में पुजा श्रू करते हैं, ठीक है ओम नमस्षिवाया ओम शिवं, शांतं, जगन्नाधं, लोका नुग्रह कारणं, शिवमेक परंबंदे, शिकाराय नमूनमा ओम महा मंगलाय, महा भिशेकाय, महा शांताया महा वीरेंद्राय, महा योगेंद्राय, महा गुहांगाया महा गुर्विजक्षनाय, महा मूलप्रदाय, महा बलाया महा मेधाय, महा नटशेखराय, महा प्रेताया महा यज्यायाय, महा धर्माय, महा साराया महा बाबनाशाय, ओम महा रोगनाशनाय, नमाः ओम्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म महायोग मायाय, महायुक्तभावाय, महायोग सेव्याय, महायोग रताय, महायोग क्षेमाय, ओम महामुक्षदाय कायन महा ओम महाव यण हचे मांबराय, महाबज्य भूषिताय, महां जजना पतान्तिकायन महा ओम उत्वायन हम ओन्गायन है ओमождव्य ओम आट्मायन है ओम्सटररन का यहाओ तुमने पुजा अचानक कितनी जल्दी क्यों समाप्त कर दी आपके भाई को भूपती के लोग उठा कर ले गे मेरा कोई भाईवाई नहीं है जिस दुन उसने हग की बात की वो मुझे अलग हो गया अब मेरा कोई भाई नहीं है ऐसा मत कहिए जो भी अनर्थ हो उसकी वज़े मैं हूँ अब तक मैं आपको धोका देती आई हूँ मैं आपको और ठोका नहीं दे सकती, सत्या को बचा लीड़ा हां दे सकती, सपा हunto है करिद। है रड़ीं कि अब तकव हाँ हुआ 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 हाँ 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 हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 हु हुआ प्सक प्रोज फ्र्ष एंगर राद एव Di खर बाद अ काझ मेलिन फ्रादर हाव पिंग किकर पाट व्र शत्रार प्रोजद अहाँ आगर ए्रू कि अच्छा आज तक मेरा भाई जो जूट कहता रहा मैं उसे सच मानता रहा जिसे मैंने बहर निकाला वो मेरा भाई सत्या नहीं बल्कि एक सत्या था चल घर चल भाईया मैं नहीं आउँगा आप दोनों मिलकर बुलाएंगे तभी आउँगा क्या बात कर रहा है जिस औरत ने आज तक मुझे धोका दिया और मेरे परिवार को बिखेर कर रख दिया मेरी बढ़ा होता है यह आपने ही कहा था ना दूसरों की बात सुनकर हमारे घर को बर्बाद करने वाले को माफ कर लिया लेकिन आपका आँख निभाने के लिए भावी ने जो किया वो कोई स्थ्री नहीं कर सकती क्या आप उन्हें माफ नहीं करेंगे मुझे माफ कर दो अपने पती को जो मैंने दोका दिया, उसका प्रैश्चित करने के लिए ही तो मैंने अपने बच्चे को पेट में माट डाला। एक अच्छे पती की एक अच्छी पत्ने बनकर रहना चाहती हूँ। हमसुस की एक अच्छे मा नहीं बन बाई। बहुत गलत किया आपने। मा बनना तो बहुत ही किसमत की बात होती है। और एसे मौके को खुद अपने आथों से कवा दिया अपने। तुम्हारे भाईया को तकलीफों ऐसी कोई चीज नहीं करना चाहती हूँ सकते। तुम्हारे भाईया की नजरों में पतनी इग दोस्त की तरह है। अपनी होने बच्चे को क्या कि मां masking को कि वारत की जिंदगी मां बनने से पूरी होती है और आपके लिए उसने अपनी जिन्दगी दाँ पर लगा जिंदे ये सब सुनने के बाद भिया दिया आप ना समझें, तो आपकी मर्जी रानी आपकी जिल्दगी है, मेरा प्यारी सिर्फ रानी के लिए होगा उसे मा की ममता और प्यार दोंगे, रानी के अलावा मुझे और कोई नहीं चाहिए वह सुन्दरा अपने भाय की खुश्यों के लिए, अपनी खुश्यों का गलागोटने वाला भाय और पती को खुश रखने के लिए, जान की परवाहना करने वाली पत्मे, उससे बड़ा सौभा के शाली और कौन होगा हमें डर था दूसरों को सही सला देने वाला सूरी पंडित कहीं अपनी जिंदगी में घलती न कर बैठे, लेकिन इसके किसी बात का कोई जवाब भी नहीं है, आकाश मूगने वाला सूरी भी एक बार ढूप जाता है, परन्तु हमारा सूरी पंडित वो सूरज है जो कभी न नहीं डूपे का, चलो असंद्रा, भाया, श्रीफ, वाय रूस टेंडिक दियर, कम एर, अरे बापरे, इंग्लिस में, भाया, वा, अरे, बापरे, इंग्लिस में, भाया, वा, I know everything, I know what you want to say, I know what she want to say, श्रीफ, श्रीफ, कम जोइन उस, मालिक, इन्होंने इंग्लिस कब सिखे, अरे मोर कहीं का, तुझे क्या मालूम की वो कितना पढ़ा लिखा है, are you happy, हम भी बहुत खुश्चा है, पसंद्रा,